देसी घी और कपूर से बना हुआ बहुत ही बढ़िया टिप्स लेकर के आई हूँ फ्रेंड्स, और हमेशा काम आने वाला है। फ्रेंड्स रियली बहुत यूज़फुल है तो पूरा वीडियो ज़रूर देखिएगा। तो सबसे पहले पिछले वीडियो का जो थैंक्स जाता है वो मधुमिता जी को जोधपुर से और रोहित जी को लंदन से और मीरा जी को दिल्ली से। बहुत बहुत धन्यवाद आप लोगों का। और भी व्यूवर्स कहाँ से देख रहे हैं प्लीज़ कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा, ताकि पर्सनली मैं आपको थैंक्स कह सकूँ। तो चलिए फ्रेंड्स टिप्स शुरू करते हैं। तो इस टिप्स को पूरा करने के लिए यहाँ पे 250 ग्राम गाय का घी ले लिया है, पैन में डाल देना है इसको और गर्म करना है। साथ ही साथ इसमें 50 ग्राम कपूर की टिकिया डाल देनी है। ये भीमसैनी कपूर लिया है मैंने, बहुत अच्छी इसकी महक होती है। तो आपके पास जो भी अवेलेबल हो वो ले लीजिएगा, डाल देना है इसमें। अब इसको गर्म करना है। थोड़ी ही देर में घी के साथ साथ ये कपूर मेल्ट हो जाएगा। अगर आप चाहें तो इस समय यहाँ पर एक मोमबत्ती डाल सकते हैं, कैंडल, पर बहुत लोगों को पूजा की चीज़ों में कैंडल डालना पसंद नहीं होता, इसलिए मैंने नहीं डाला है। ये देखिए फ्रेंड्स, एकदम अच्छे से मेल्ट हो गया है। अब स्विच को ऑफ कर देना है। जो थोड़ा बहुत भी कपूर अगर बचा होगा तो अभी घी काफ़ी गर्म है, अपने आप मेल्ट हो जाएगा, तो स्विच ऑफ कर दीजिएगा इस टाइम। अब इसको सेट करने के लिए मैंने यहाँ पे सिलिकॉन वाला चॉकलेट वाला मोल्ड लिया है। बहुत इजी अवेलेबल है मार्केट में। अगर ये नहीं हो आपके पास, कई सारे शेप में आता है, अगर नहीं हो तो बर्फ़ जमाने वाली ट्रे भी ले सकते हैं, उसमें भी एकदम अच्छे से सेट हो जाएगा। अब आपको ले लेना है रुई की बाती। तो यहाँ पे गोल वाली बाती लिया है मैंने, तो बाती को ले लेना है, नीचे से थोड़ा सा फैला देना है इसको। तो कुछ लोग बोलते हैं कि सिंगल बाती यूज़ नहीं किया जाता है, डबल यूज़ किया जाता है, तो आप डबल भी ले सकते हैं। मैं यहाँ पे सिंगल ही ले रही हूँ कि मेरे घर में ऐसा कोई भी रूल नहीं है कि सिंगल यूज़ नहीं करते हैं। तो यहाँ पे बाती ले लेनी है आपको, नीचे से हल्का हल्का इसको फैला देना है। इस तरह करने से ये बहुत अच्छे से ट्रे में बैठ जाएगा, टेढ़ा नहीं होता है। तो फ्रेंड्स बहुत आसान है। तो इस तरह से सारी बातियों को फैला करके रख लें। अब घी को भी चेक कर लेते हैं। घी थोड़ा सा ठंडा हो जाना चाहिए, मतलब बहुत गर्म भी नहीं होना चाहिए, बहुत ठंडा भी नहीं हो जाना चाहिए। अब रुई वाली बाती ले लें और इसको घी में डिप कर देना है। डिप करके ट्रे में रख देना है। जो सिलिकॉन वाली ट्रे हमने लिया है उसमें रख देना है। इससे ये बहुत अच्छे से जलता है। फिर से एक बार दिखा रही हूँ, रुई की बाती ले लेनी है, घी में डिप कर देना और ट्रे में रख देना है। तो फ्रेंड्स इस तरह से पहले करके तैयार कर लीजिए, सारे ट्रे को भर लीजिए, उसके बाद इसमें घी डालना है। अब आपको थोड़ा थोड़ा सा घी लेना है और सारे खाने में डाल देना है। या देख ही रहोगे कि एक सिलिकॉन वाला ट्रे ले लिया है, उसमें इस रुई की बत्तियां रख दी है सारे में, और एक बर्फ़ जमाने वाली ट्रे भी ले लिया, उसमें भी रुई की बाती रख दी है। अब सारे खाने में घी को डाल देना है और डाल करके इसको अब दो घंटे के लिए फ्रिज में रख देना है। दो घंटे में बहुत अच्छे से ये सेट हो जाता है। तो सिलिकॉन वाली ट्रे को तो फ्रिज में रख ही दिया है, ये बर्फ़ जमाने वाली जो ट्रे है इसमें भी रुई की बाती रख दी है, थोड़ा थोड़ा इसमें घी डाल देना है। तो अच्छे से घी से भरने के बाद इसको भी दो घंटे के लिए फ्रिज में रख देना ताकि अच्छे से सेट हो जाए।
अब जो बचा हुआ घी है, एक और सिलिकॉन वाली ट्रे में भर दिया है इसको। तो टोटल दो सिलिकॉन की ट्रे भरा है, दो आइस जमाने वाली ट्रे भर दिया मैंने, चार ट्रे भर गए हैं, चारों को फ्रिज में रख दिया था। ये देखिए फ्रेंड्स, दो घंटे में बहुत अच्छे से सेट हो गया है। और ये देखिए फ्रेंड्स, आइस जमाने वाली जो ट्रे में डाला था वो भी एकदम अच्छे से सेट हो गया है। अब सबको डिमोल्ड करके भी आपको दिखाऊँगी कि कितना बढ़िया से सेट हुआ है ये। अब इसको डिमोल्ड करना बहुत ईजी है, बस ऐसे उठाना है, हल्का सा पुश करना है, निकल जाएगा एकदम आसानी से। ये देखिए फ्रेंड्स, हार्ट शेप का कितना खूबसूरत बना हुआ है। अब एक पीस और निकाल करके आपको दिखा रही हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स, एकदम आसानी से निकल जाता है। ये जो सिलिकॉन वाली ट्रे होती है बहुत आसानी से निकल जाता है, उससे बिल्कुल भी नहीं कुछ भी चिपकता है, टूटता है, कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा। तो इसी तरह से सबको निकाल करके रख लेना है। अब इस ट्रे को भी देख लीजिए, एकदम क्लीन निकला है, सारे पीसेस अच्छे से निकल गए हैं दिया के। अब दूसरा वाला जो सेट किया था उसको भी निकाल करके आपको दिखा रही हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स, एकदम आसानी से निकल जाता है। तो जिस शेप का आप बनाएंगे वैसा बन के तैयार होगा। तो इसको ज़रूर बना के ट्राई कीजिए फ्रेंड्स, बहुत सुगंधित होता है और बहुत आसान है इसको बनाना। अब जो आइस ट्रे में सेट किया उसको भी निकाल करके दिखा रही हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स, एकदम अच्छे से सेट हो गया है। अब इसको पलट देना, हल्का सा पुश कर देना है, एकदम आसानी से निकल जाता है। तो फ्रेंड्स, इसको ज़रूर बना के ट्राई कीजिएगा, बहुत यूज़फुल टिप्स है ये। एक और आइस ट्रे में सेट किया था, टोटल चार ट्रे में सेट किया था, दो सिलिकॉन वाले में, दो आइस ट्रे में, तो अच्छे से सब में सेट हो गया और बहुत सारा दिया बन के तैयार हो गया है। ये देखिए फ्रेंड्स, कितना आसानी से निकल रहा है। अब इन ढेर सारे दिया को कैसे स्टोर करना है वो बता रही हूँ। तो इसको स्टोर करने के लिए कोई भी एयर टाइट कंटेनर ले लेना है, साफ़ सुथरा होना चाहिए, सूखा हुआ होना चाहिए, पूजा की चीज़ है ये। अब इसमें इसको डाल देना है, डाल करके ढक के इसको मतलब अच्छे से बंद करके आप फ्रिज में इसको दो से तीन महीने तक स्टोर कर सकते हैं, बिल्कुल भी ख़राब नहीं होगा। जब ज़रूरत हो निकाला, फटाफट यूज़ कर लिया। अब इसको यूज़ भी करके आपको दिखाती हूँ। तो पूजा में तो आप इसको जला ही जला सकते हैं, इसको आप लिविंग रूम में या घर में ऐसे भी जला के रख सकते हैं। इसकी महक काफ़ी अच्छी होती है क्योंकि कपूर डाला हुआ है। और ये देखिए फ्रेंड्स, एकदम आसानी से ये जल जाता है, कोई भी दिक्कत नहीं होगी आपको। तो आप इसको फ्रिज में रख के स्टोर करें, जब ज़रूरत हो निकाला, फटाफट जला लिया। जैसा कि पहले भी बोला है दोस्तों कि पूजा में तो आप इसको जला ही सकते हैं, इस तरह भी घर में जला करके रखिए, पॉजिटिव माहौल बना रहेगा, घर से निगेटिविटी दूर होती है, बहुत अच्छी महक बनी रहेगी घर में। तो अब इस बर्तन को कैसे साफ़ करना है, जो यूज़ किया है वो बता रही हूँ। गर्म पानी ले लेना है, इसमें एक दो चम्मच सर्फ डिटर्जेंट डाल देना है और एक चम्मच इसमें खाने वाला सोडा डाल देना है। मिला लेना इन सारी चीज़ों को। अब जो जो बर्तन आपने यूज़ किया है इसमें इस पानी को डाल दें, पाँच दस मिनट रहने दें, उसके बाद साफ पानी से धो लीजिए, सारी चिकनाई भी निकल जाएगी और सोडा की वजह से महक भी निकल जाएगा।